Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान ईरान के हालिया विवाद पे। पाकिस्तान के बलूचिस्तान में ईरानी एयर स्ट्राइक के बाद दोनों देशों के बीच विवाद शुरू हो गया है। इस हमले के बाद ईरान और पाकिस्तान के बीच राजनयिक संकट पैदा हो गया है। पाकिस्तान ने ईरानी राजदूत को अपने देश से निष्कासित कर दिया है, साथ ही तेहरान से अपने राजदूत को वापस भी बुला लिया है। इसके पीछे ईरान के द्वारा पाकिस्तान पर की गई एयर स्ट्राइक है। ईरान ने हाल ही में देर रात पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में एक आतंकवादी समूह के मुख्यालय पर एयर स्ट्राइक किया था, जिसके बाद पाकिस्तान ने ये एक्शन लिया। ईरान ने जैश अल अदल को आतंकवादी संगठन के रूप में चिन्हित किया था। पिछले कुछ वर्षों में जैश अल अदल ने ईरानी सुरक्षा बलों पर कई हमले किए थे। पाकिस्तान ने कहा है कि ईरान के हमले में दो बच्चों की मौत भी हुई है और तीन अन्य जख्मी हुए हैं। ईरान ने इस पे कहा है कि अतिवादी संगठन जैश अल अदल से जुड़े दो ठिकानों को उसने टारगेट किया है। इसके बाद पाकिस्तान ने ईरानी राजदूत को वहां से निकाल दिया। पाकिस्तान विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज जहरा बलूच ने कहा है कि पाकिस्तान ने ईरान से अपने राजदूत को वापस बुलाने का फैसला किया है। साथ ही ईरानी राजदूत को निष्कासित किया गया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में ईरानी राजदूत फिलहाल पाकिस्तान वापस नहीं आ सकते हैं, जो वर्तमान में ईरान में स्थित है। इसके अतिरिक्त पाकिस्तान ने ईरान को कड़ी चेतावनी भी दी है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने एक बयान जारी कर ईरान को चेतावनी दी है और कहा है कि बिना उकसावे के हमारे हवाई क्षेत्र का उल्लंघन करने और देश के भीतर हमला करने की हम निंदा करते हैं। मंत्रालय ने इसके अलावा कहा है कि ये पाकिस्तान की संप्रभुता का उल्लंघन है और इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं। इससे पहले ईरानी सरकारी मीडिया में ये खबरें भी आई थी कि ईरानी रिवोल्यूशनरी गार्ड कोर ने पाकिस्तान में चरमपंथियों के दो ठिकानों पर हमला किया है। हालांकि पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर दावा किया जा रहा है कि धमाके बलूचिस्तान प्रांत में हुए हैं। पाकिस्तान की पूर्वी सीमा ईरान से सटती है। दोनों लगभग 900 किलोमीटर लंबी सीमा साझा करते हैं। ईरान के पूर्वी सीमा में सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत है, जो पाकिस्तान के पश्चिमी बलूचिस्तान प्रांत से जुड़ा है। सीमा के पास के इन इलाकों में कम ही आबादी रहती है। अब इस सारे विवाद पर ईरान का अपना मत है। ईरान का कहना है कि बीते महीने सीमा के पास ईरान में रस्क शहर में एक पुलिस चौकी पर हमला हुआ था, जिसमें एक दर्जन से अधिक ईरानी पुलिस अधिकारियों की मौत हो गई थी।
जैश अल अदल ने इस हमले की जिम्मेदारी ली थी। एक अन्य रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि उस वक्त ईरान के गृह मंत्री अहमद वाहिदी ने कहा था कि हमले के लिए जैश अल अदल के चरमपंथी जिम्मेदार थे, जो पाकिस्तान की सीमा की तरफ से देश में घुसे थे। उन्होंने पाकिस्तान से अपील की थी कि वो सीमा के पास के इलाकों में चरमपंथियों के खिलाफ कदम उठाए और वहां उनके ठिकाने ना पनपने दे। इस बीच भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर भी अपने आधिकारिक दौरे पर ईरान में हैं। उन्होंने ईरानी विदेश मंत्री हुसैन अब्दुल्लाहियान से मुलाकात भी की थी। बताया जा रहा है कि मध्य पूर्व में जारी तनाव और लाल सागर पर मालवाहक जहाजों पर हो रही हुती विद्रोहियों के हमले को लेकर इसमें चर्चा की गई है। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.